दुनिया में COVID में हमारी अभी थमी नहीं है वैक्सिनों का यूनिवर्सल एक्सेस करवा कर कोरोना वाइरस उसके नए वैरियन को रोका जा सकता है अमीर देसों में अधिकांस लोगों को COVID वैक्सिन लग चुकी है लेकिन दुनिया के बहुत बड़े हिस्से में रहने वाली घरीब आबादी का टीका करण का काम अभी तक पूरा नहीं हुआ है पस्सिमी देसों में यूज होने वाली वैक्सिनों की कीमत बहुत जादा है उनका स्टोरेज और ट्रांस्पोर्टेशन की दिक्कत के वज़े से गरीब देसों में अब तक ये उपलब्द नहीं हो पाई है अमेरिका के MIT और वेत इसराइल डिफेंस मेडिकल सेंटर ने एक नई वैक्सिन विक्सित करने का अभी दावा किया है जिसकी लागत कम होगी जो गरीब देसों के लिए बहुत योसफुल हो सकती है जिससे वहाँ पर जो टीका करन की समस्या है वो बहुत जादा कम हो सकती है नई वैक्सिन को RNA वैक्सिनों का कारगर बिकल बताया जा रहा है RNA वैक्सिन को काफी हाई टेक्नोलजी का यूज़ करके बनाया जाता है जिसके कारण उसका प्रोडक्शन कास्ट बहुत जादा हो जाता है जिसके चलते गरीब देस ऐसी RNA वैक्सिन को अफॉर्ड नहीं कर पाते है MIT जो नई वैक्सिन डेबलब कर रही है उसको स्टोर करना भी बहुत एज़ी है और उसका जो प्रोडक्शन कास्ट है वो भी बहुत कम है नई वैक्सिन में सार्स कोब 2 वाइरस के स्पाइक प्रोटीन के तुकडों को एक वाइरस जैसे कड़ पर जमाया गया है रिसर्चर्स के मताबिक ये वैक्सिन बहुत जबरदस्ट इम्यून रिस्पॉंस उत्पन करती है कमाल की बात है ये वैक्सिन जानवरों को भी इस प्रकार के वाइरस से सुरक्षा प्रदान करती है इस vaccine को कुछ इस तरह से design किया गया है कि इसे east से यानि खामीर से भी उत्पन किया जा सके इसके लिए fermentation की सुभिधा पूरे दुनिया में पहले से available है भारत का serum institute भारी मात्रा में इस type के vaccines उत्पन करने की योजना बना रहे है जो कि clinical trial के लिए Africa जैसे country में उन्होंने एक planning भी करी है ये जो नई vaccine बन रही है ये protein पर based होगी जिसकी manufacturing cost है वो बहुत कम होती है जिससे जो गरीब देश है वहाँ पर vaccine की जो availability है उसको एक निश्चित मात्रा में सुनिश्चित की जा सकती है और कमाल की बात है कि जिस technology के मदद से ये नया vaccine बनाने की कोसिस की जा रही है वो technology को लगभग देशों ने स्विकार आलेडी कर लिया है जैसा कि मैंने पहले बताया आपको कि ये protein waste vaccine है दर असल protein sub unit vaccine में virus protein के छोटे छोटे हिस्सर में समलिद किया जाते है इस technology से hepatitis B सहित कई बहुत सारी मौजूद vaccine का निर्मार किया जा चुका है बहुत सारे countries नई technology पर आधारिद vaccine को लेकर जिजगते हैं क्योंकि उनको भरोसा नहीं होता है कि जो नई technology से बनी vaccine है क्या उसका प्रभाव है क्या उसका कोई negative impact तो नहीं हो सकता है इस चीज़ को लेकर बहुत सारे असमंजस में रहते हैं देश लेकिन जो ये नई vaccine बन रही है उसको लेकर जिजग कम है उसका कारण है कि इस से पहले hepatitis B की जो vaccine बनी थी वो इसी technology का यूज़ करके बनाया गया था इस प्रकार से बनी जो vaccine होती है उन्हें आप आसानी से fridge में रखकर भी अपने लिए यूज़ कर सकते हैं जबकि RNA vaccine का यूज़ करना काफे मुस्किल होता है क्योंकि उनको बहुत कम temperature पे रखने की ज़रूरत होती है जिसके उपलबदिता हर जगा नहीं होती है महामारी के आरम में जानवरों पर किये गए प्रियोगे से पता चला कि अकेले virus protein के इस हिससे से तगड़ा immune response पैदा नहीं होता है अता immune चंपता बढ़ाने के लिए जो researchers थे उन्होंने एक virus जैसे कड़ पर protein के अनेक copies को रखने का फैसला किया और उन्होंने virus के सांचे के तौर पर hepatitis B antigen का प्रियोग किया इस कड़ पर protein के अकेले तुकडों की परत बिचाने से अकेले protein की तुलना में जादा दमदार response उत्पन हुआ और ऐसा भी possibility है कि protein sub unit से निर्मित वैक्सीनों को आगे चलके mammals की cells से भी बनाया जा सकता है MIT की team ने virus के एक ऐसे protein का डिजाइन किया है जिसका उत्पादन Pichia, Pesto और इस नामक East द्वारा उत्पन किया जा सकता है इस East को industrial bio reactor में बहुत easily उत्पन किया जा सकता है vaccine के दोनों हिस्सों, protein के तुकडे और virus के कड़को East से अलग-अलग गुआया जा सकता है आपको पता होना चाहिए कि vaccine उत्पादन के लिए bio reactors में Pichia, Pesto रिस, East का उपियो किया जाता है इस vaccine का trail अभी हाल-फिलहाल में हुआ जिसके जो result थे वो बहुत चौकाने वाले थे वैक्सीन के द्वारा जो उत्पन antibodies का जो अस्तर था वो मानिता प्राप्त जो already recognized COVID vaccine है उनके द्वारा जो antibodies उत्पन होती है उनके एकदम बराबर था और एक कमाल का result ये भी निकल के आया कि जानवरों पर भी इसका काफी अच्छा खासा प्रभाव पढ़ रहा था उनके अंदर भी रोग प्रतिरोह चमता जो थी वो बढ़ रही थी रिसर्चस ने इस वैक्सीन के लिए spike protein के जिस हिस्से का प्रियोग किया वह SARS-CoV-2 के mole strain का sequence पर आधारित था जो कि 2019 में पहली बारी सामने आया था Australia में इस vaccine का clinical trial हो चुका है इसके पशाद सोद करताओं ने vaccine की immune उत्पादन चमता को बढ़ाने के लिए virus के दो mutation को सामिल किया है जो delta और lambda variant में पहचाने गए mutation की तरह ही थे यदि clinical trial हो में यह vaccine मौझूदा RNA vaccine की सुरक्षित और प्रभावी विकल्ब साबित होती ही तो इसका उप्योग करना बहुत easy हो जाएगा और बहुत सारे गरीब countries में भी आसानी से vaccination process start किया जा सकेगा इसके अलावा इसकी मदद से booster vaccine को भी बनाने में बहुत सारा मदद मिलने वाला है जिससे आसानी से एक vaccination drive को और तेजी से बढ़ाया जा सके जिससे करोना महमारी से लड़ने में मदद मिल सके